हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rupesh Mahato और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। यहाँ हम Class 12 Geology में पेट्रोग्राफी, जिसको हम लोग शैल वर्णना कहते हैं, इसका परिचय मैंने कल आपको दे दिया था। और इसमें परिचय मैंने देने के बाद आपको आग्नेय शैल बताया था, परतदार शैल, तलछटी चट्टान का बात किया था। उसके बाद आग्नेय कायांतरित चट्टान का भी मैंने वर्णन यहाँ पर कर लिया था। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो इसमें भी मैंने आपको इसमें भी मैंने आपको बेसाल्ट तक इसका वर्णन बता दिया। इसमें आपको चट्टान प्रकार का वर्णन करने बोल रहे हैं, ठीक है। इसमें 5 तक मैंने आपको बता दिया था। तो आज मैं यहाँ पर वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको जिसमें मैं आपको सिक्स टू फिफ्टीन तक बताऊँगा, सिक्स टू फिफ्टीन तक बताऊँगा, ठीक है। 6 से लेकर 15 तक बताऊँगा, ठीक है। आज मैं इस पूरा 15 को कंप्लीट कर दूंगा। तो चलिए आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए और ठीक है, आपको काफ़ी ज़्यादा समझ में आ जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सॉरी चट्टान प्रकार 6 तक चलते हैं। 6 में हम लोग देखेंगे, ये सब मैंने आपको बता दिया, ठीक है, 5 तक। सिक्स में सिक्स में हमारे पास है चट्टान का एक प्रकार है पेगमाटाइट, ठीक है, पेगमाटाइट। तो यह किस प्रकार का चट्टान है? तो यह ग्रेनाइट के समान ही, ठीक है, ये ग्रेनाइट के जैसा ही पाया जाने वाला चट्टान है, ठीक है, यह ग्रेनाइट के जैसा ही होता है, जिसमें क्या होता है ना, स्फटिक होता है, स्फटिक नामक खनिज होता है, क्षारीय फेल्सपार होता है, ये सब खनिज है, ठीक है, श्वेत अभ्रक होता है और उष्ण वा और उष्ण वाष्पीय खनिज पाया जाता है, ठीक है। किसमें पाया जाता है? पेगमाटाइट में, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि खनिजिकी के आधार पर पेगमाटाइट को भी जिस तरह हम लोग ग्रेफाइट को बांटे थे, ठीक है, उसी तरह पेगमाटाइट को भी दो भागों में बांटा गया है। लेकिन उसमें उसमें हम लोग बांटे थे काल्क क्षारीय पेगमाटाइट सॉरी ग्रेफाइट और क्षारीय ग्रेफाइट, और इसमें हम लोग बांटेंगे खनिजिकी के आधार पर पेगमाटाइट को दो भागों में बांटा गया, सामान्य यानी सिंपल पेगमाटाइट और जटिल पेगमाटाइट, ठीक है। तो ये हो गया आपका पेगमाटाइट खनिज के प्रकार के रूप में। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कांग्लोमिरेट, तो ये नाम आपने सुना होगा, तो चलिए इसको भी हम लोग पढ़ेंगे। कांगलो यानी जैसा कि नाम पता से ही नाम से ही पता चल रहा है, कांगलो मतलब कंकड़ पत्थर का बात हुआ होगा, ठीक है। तो कांगलो यानी कंकड़ों पत्थरों के टुकड़े जब बड़े बड़े गोल पदार्थों एवं चिका मिट्टी के साथ सम्मिलित होकर निक्षेपित टूटते फूटते हैं, तब कांग्लोमिरेट नामक चट्टानों का निर्माण होता है। क्या बोले इसमें कि जब गोल पदार्थ जब क्या बड़े बड़े गोल पदार्थों जैसे एवं चिका मिट्टी चिकना मिट्टी, ठीक है, ये सब जब टूटते फूटते हैं, ठीक है, तब कांग्लोमिरेट नामक चट्टान का निर्माण होता है, ठीक है।
तो ये हो गया, निर्माण होता है। उसके बाद कार्टज और फेल्सपार इसके प्रमुख खनिज है। इसमें आपको एग्जाम में पूछेगा कि कांग्लोमरेट खनिज का प्रकार में या कांग्लोमरेट चट्टान का प्रकार का प्रमुख खनिज क्या है, तो आपको लिखना है कार्टज फेल्सपार, ठीक है, कार्टज और फेल्सपार, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं इसमें जो है ना पाए जाने वाले नुकीले, इसमें देखिए इसमें चट्टानों के नुकीले टुकड़ों के, चट्टानों के नुकीले टुकड़ों को ब्रेसिया कहा जाता है, ब्रेसिया, ठीक है, याद रखना है। इसमें चट्टान के नुकीले टुकड़ों को क्या कहा जाता है, ब्रेसिया, किसमें, कांग्लोमरेट में, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं बालू पत्थर, तो बालू पत्थर के बारे में पढ़ेंगे। तो बलुई चट्टानें यानी बालू पत्थर जो है ना मध्यम आकार के बालू कणों से बनी होती है, मध्यम यानी मीडियम आकार का बालू कणों से मिलकर बना होता है। और जब इनकी परतें जो है ना परस्पर मिलजुल जाती है, ठीक है, जब परस्पर इनकी परतें मिल जाती है तब बालू पत्थर का निर्माण होता है, तब उसको बालू पत्थर हम लोग कहते हैं, ठीक है। और बालू पत्थर होगा तो जाहिर सी बात है उसमें पानी पार हुआ होगा तो इसमें रंध्र यानी छेद भी पाया जाएगा, छिद्र, इसमें छोटे छोटे छिद्र पाया जाता है, रंध्र पाया जाता है। और इसका रंग जो होता है ना वो बालू पत्थर का या तो भूरा होगा या तो धूसर होता है, पीला भी होता है, लाल भी होता है, या उजला कलर का भी होता है, ठीक है। तो ये बालू पत्थर का रंग हो गया, तो ये हो गया। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि जब कि जब बालू पत्थर में बालू के कण बड़े अपेक्षाकृत नुकीले बड़े होते हैं और नुकीले होते हैं तब हम इसको ग्रिट कहते हैं, ग्रिट, ठीक है। उसमें क्या कहते हैं, ब्रेसिया कहते हैं और इसमें ग्रिट कहेंगे, ठीक है, और नुकीले टुकड़ों को। उसके बाद भारत में जो है ना विंध्य पहाड़ियों में बड़े क्षेत्र में बालू पत्थर पाया जाता है, यानी विंध्य पहाड़ियों में बालू क्षेत्र, यानी विंध्य पहाड़ियों के क्षेत्रों में बालू पत्थर ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, भारत में विंध्य पहाड़ियों में, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं सेल, तो ये कोई ये सेल मतलब वो चट्टान नहीं होता, इसमें देखिए एक आकार दिया, इसमें एक आकार दिया, दो डबल आकार आता तब सेल होता है, सेल, लेकिन इसमें एक आकार है यानी ये सेल है, ठीक है, इस ये खनिज का प्रकार है, ठीक है, चट्टान प्रकार। तो देख रहे हैं कि सील्ड तथा क्ले के संगठित हो जाने पर सेल का नामक सेल यानी चट्टान का निर्माण होता है। सील्ड और क्ले क्या है, ये खनिज का प्रकार है, ठीक है, खनिज का प्रकार, जिस जिस तरह उसमें हम लोग देखे थे ना कार्टज और का फेल्सपार कांग्लोमरेट में, उसी तरह सेल में देख रहे हैं कि सील्ड और क्ले ये खनिज का प्रकार है जो इसके मिलने से संगठित होने से इस चट्टान प्रकार यानी सेल का निर्माण होता है, ठीक है। यह पूर्णतः यह पूर्णतः चिकनी मिट्टी से बना होता है, यह पूरी तरह से चिकनी मिट्टी से बना होता है। क्या कौन बना होता है, सेल। और इसमें जो है ना खनिज के कण अदृश्य, यानी इसको आप नग्न आंखों से नहीं देख सकते, इसमें पाए जाने वाले खनिज के कण है, जैसे आप सील्ड और क्ले को इसमें आसानी से नहीं देख सकते नग्न आंखों से, ठीक है। और इसमें परतें जो है ना बहुत साफ साफ और कागज़ की तरह पतली होती है। ऑब्जेक्टिव में आपको पूछा जा सकता है कि किस चट्टान प्रकार में जो परतें होती है ना वो साफ साफ और कागज़ की तरह पतली होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेल, ठीक है। इसका रंग जो है ना प्रायः भूरा होता है या काला होता है, ठीक है। सेल का रंग कैसा होता है? भूरा या काला। चूना पत्थर के साथ मिलाकर सीमेंट बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में कि चूना पत्थर के साथ किस चट्टान प्रकार को मिलाकर सीमेंट बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, तो सेल हो जाएगा एग्जाम्पल, सॉरी उसका आंसर, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं चूना पत्थर, ठीक है। चूना पत्थर जैसे इसके बारे में तो आप पहले से भी जानते होंगे। तो यह एक पर, यह एक परतदार चट्टान है, जैसे कि आप जानते हैं चूना पत्थर परतदार चट्टान होता है, इसको हम तोड़ सकते हैं, ठीक है। यह केवल कैल्साइट नामक खनिज से बना होता है, कैल्साइट, ठीक है, कैल्साइट नामक खनिज से बना होता है। और यह मुख्यतः समुद्री जीवधारियों की हड्डियों, मूंगा, सीप तथा कुछ विशेष प्रकार के पौधों के अवशेष से बनता। जैसा कि कैल्साइट है तो काफ़ी ज़्यादा मजबूत पदार्थ है, जैसे आप कैल्शियम के बारे में पढ़े होंगे, ठीक है, तो उसी तरह कैल्साइट है जो काफ़ी कठोर होता है और ये जीवधारियों, समुद्री जीवधारियों, समुद्र में पाए जाने वाले जीवधारियों की हड्डियों, मूंगा, सीप तथा कुछ विशेष प्रकार के पौधों के अवशेष से बनते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि चूना पत्थर में छोटे छोटे जीवाश्म मिलते हैं। चूना पत्थर में अब समुद्री जीवधारियों के हड्डी से बने तो थोड़ा थोड़ा उसमें तो छोटे छोटे जीवधारी भी पाए जाएंगे, तो इसमें जीवाश्म पाया जाता है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि इस आ, इसका आपेक्षिक घनत्व आपको एग्जाम में पूछ सकता है कि चूना पत्थर का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है, तो 2.5 से 2.8, ठीक है, याद रखना है। फिर इसका रंग जो है ना वो सफ़ेद तथा भूरा होता है, सफ़ेद या फिर भूरा हो सकता है। उसके बाद देख रहे हैं कि जब चूना पत्थर कि जब चूना पत्थर में दाने बहुत छोटे होते हैं तब यह मुलायम होते हैं। जब जब चूना पत्थर में दाने बहुत छोटे होते हैं और मुलायम होते हैं तो हम उसे खल्ली खड़िया कहते हैं, ठीक है। इसमें इसमें चूना पत्थर में दाने दाने बहुत छोटे होते हैं, ठीक है, और मुलायम होते तब उसको हम क्या कहेंगे, खड़िया कहेंगे, खल्ली खड़िया, जिसको हम लोग चौक कहते हैं, जिससे हम लोग लिखते हैं ब्लैक बोर्ड में, ठीक है। तो ये हो गया चूना पत्थर के बारे में। अब हम लोग देखते हैं संगमरमर के बारे में जानेंगे, तो इसे इससे भी आप परिचित होंगे। तो यह चूना पत्थर के या चूना पत्थर के रूपांतरण से बनता है, यानी चूना पत्थर का ही रूप परिवर्तन से क्या बनता है, संगमरमर बनता है, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि संगमरमर का रंग जो है ना प्रायः स्वच्छ सफ़ेद होता है, एकदम साफ सुथरा, एकदम सफ़ेद होता है। जैसा कि आप संगमरमर देखेंगे एकदम कितना साफ सुथरा रहता है और सफ़ेद एकदम क्लियर दिखता है। या मुलायम होने के कारण चाका चाकू से कट जाता है। देखे होंगे कि मशीन से जो कट पत्थर कटता है उस मशीन से हम इसको आसानी से काट सकते हैं संगमरमर को, ठीक है। उसके बाद भारत में यह मुख्यतः राजस्थान में पाया जाता है। आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि संगमरमर ज़्यादातर भारत में कहाँ पाया जाता है, तो राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद विश्व के अभी कुछ भाग है, जैसे इटली और ग्रीस में जो है ना सफ़ेद सुंदर संगमरमर के प्रसिद्ध है, यानी सफ़ेद एकदम सफ़ेद वाला संगमरमर विश्व में कहाँ पाया जाता है, इटली और ग्रीस में, जबकि भारत में कहाँ पाया जाता है, राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं कि उत्तरी अमेरिका में, सॉरी उत्तरी अफ्रीका में सफ़ेद संगमरमर जिसमें विभिन्न प्रकार के लहरदार लकीरें मिलती है, विभिन्न रंगों की लहरदार लकीरें मिलती है, ठीक है। देखे होंगे कि संगमरमर में लकीर भी होता है, तो वैसा लकीर वाला जो सफ़ेद संगमरमर है कहाँ पाया जाता है? उत्तरी अफ्रीका में, ठीक है, उत्तरी अफ्रीका में। तो उसके बाद हम लोग देख ले कार्टजाइट। कार्टजाइट यह भी एक चट्टान का प्रकार है, ठीक है। तो अत्यधिक गर्मी या दबाव से बालू पत्थर बदलकर या बालू पत्थर बदलकर कार्टजाइट बन जाता है, कार्टजाइट बन जाता है। तो कार्टजाइट कैसे बनता है? तो अत्यधिक गर्मी, जहाँ पर अत्यधिक गर्मी होता है, जहाँ पर अत्यधिक दबाव होता है, वहाँ पर बालू पत्थर के बदलकर, यानी वहाँ पर जो बालू पत्थर होता है वो बदल जाता है और कार्टजाइट बन जाता है, ठीक है। यह पूर्णतः कार्ट कार्टज नामक खनिज से बना होता है। आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि कार्टजाइट नामक चट्टान प्रकार किस खनिज से बना होता है, तो कार्टज नामक खनिज से, नाम से ही पता चल रहा है कार्टजाइट और कार्टज, ठीक है, इसमें कोई याद करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद देख रहे कि इसमें ना शीशे की तरह चमक पाया जाता है, ये मुख्य विशेषता है इसका कि कार्जाइट नामक खनिज में शीशे की तरह चमक होती है। यह अत्यंत कठोर होने के कारण चाकू से नहीं कटता, ठीक है। कार्जाइट एकदम अत्यंत कठोर होता है, इसलिए यह चाकू से नहीं कटता है। इसका रंग सफ़ेद होता है, इसका भी रंग सफ़ेद होता है। यह तहों में तोड़ा नहीं जा सकता, यानी इसको इसको जो तहो है मतलब जानते तलवा जो एकदम नीचे वाला साइड होता है या साइड साइड में आप इसको तोड़ नहीं सकते, यह हमेशा बीच में टूटता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं ये हो गया कार्जाइट के बारे में। उसके बाद नीस, ये भी एक चट्टान का प्रकार है, आप पढ़े होंगे। तो ये आग्नेय तथा अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से बनता है। नीस जो है ना, नीस चट्टान, ये अवसादी चट्टान यानी जो तलछटी जो परतदार चट्टान है और आग्नेय चट्टान दोनों का चट रूपांतरण से बनता है, ठीक है, रूप परिवर्तन से बनता है। और ये मोटे रवे यानी इसमें मोटे रवा पाया जाता है, ठीक है। और इनके खनिज कणों को आंखों से आप आसानी से देख सकते हैं और इसको आप आंख से देखकर ही पहचान सकते हैं कि ये नीस है क्या नहीं, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्टिव में दे सकता है। ये इसके मुख्य विशेषता है कि आप इसको आसा आंख से बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं इसके खनिज कणों को। इसके दो प्रमुख खनिज कण हैं जैसे फेल्सपार और कार्टेज। तो आपको ये भी एग्जाम में पूछ सकता है कि नीस किन दो खनिज कणों से मिलकर बना है, तो ये फेल्सपार और कार्टेज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं कि इसमें जो है ना विभिन्न प्रकार के खनिज जो है ना अलग अलग पट्टियों धारियों में पाए जाते हैं। तो देखिए ये नीस जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत अधिक अधिक इसमें बहुत विशेष प्रकार की विशेषताएं इसमें बताई है कि इसमें विभिन्न खनिज जो है ना वो अलग अलग पट्टियों धारियों में पाए जाते हैं, अलग अलग पट्टी पट्टी में ये पाया जाता है खनिज, ठीक है। और ये पट्टियाँ जो है एक दूसरे के समांतर होते हैं, एक पट्टी उसका ऊपर में एक पट्टी, इसका ऊपर में एक पट्टी, यानी एकदम समांतर पाई जाती है इसमें। और वही पट्टियों में इनमें विशेष इसमें इनमें अलग अलग प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, ठीक है। तो यह काफ़ी कड़ा होने के कारण इसको चाकू से नहीं काट सकते, ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है, नीस। तो ये हो गया नीस के बारे में। अब हम लोग देख रहे हैं शिष्ट। तो नीस की तरह यह भी आग्नेय तथा अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से बनता है, ठीक है।
यदि आपको सिस्ट और निस दे दिया है तो आप पहचान नहीं सकते, काफ़ी दोनों एक दूसरे के समरूप होते हैं, ठीक है, एक ही तरह दिखता है। और फिर इसकी मुख्य विशेषता की यदि आप बात करेंगे तो इसमें उपस्थित भिन्न भिन्न खनिजों की अलग अलग पट्टी तहें होती है। जिस तरह आप आपको अभी बताया ना नीस में, नीस में क्या बताया कि पट्टी और धारियों में पाए जाते खनिज एक दूसरे के समांतर होती है, उसी तरह इसमें भी भिन्न भिन्न खनिजों की अलग अलग पतली तहें पाई जाती है, एकदम पतली पतली पट्टियाँ पाई जाती है। इस इन तहों पर यह आसानी से तोड़कर अलग किया जा सकता है। तो, तो एक खनिज मैंने बताया जिसमें आसानी से उसको तहों में नहीं तोड़ा जा सकता, जबकि आप सिस्ट को आसानी से तहों में तोड़ सकते हैं, ठीक है। और ये तहें जो है ना नीस से बहुत ही पतली होती है, ये तहें नीस से बहुत पतली होती है। सिस्ट का एक दूसरा प्रकार भी है हॉर्नब्लेंड सिस्ट, ठीक है। ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि हॉर्नब्लेंड सिस्ट किसका दूसरा प्रकार है, तो सिस्ट का, ठीक है, याद करने का जरूरत ही नहीं है, नाम से पता चल रहा है। तो उसके बाद एक लास्ट टाइप है हमारे पास एम एम्फीबोलाइट, ठीक है, एम्फीबोलाइट। तो ये काफ़ी छोटा है। तो ये बेसाल्ट और गैब्रो आग्नेय चट्टान का रूपांतरित स्वरूप है। ये तो आपको पूछेगा कि एम्फीबोलाइट किसका रूपांतरित चट्टान, किसका रूपांतरित स्वरूप हो, तो आपको आंसर लिखना है बेसाल्ट और गैब्रो नामक आग्नेय चट्टान का, ठीक है, यह रूपांतरित स्वरूप। इसका रंग जो है ना वो भूरा होता है, हरा होता है या काला होता है, ठीक है, भूरा हरा या काला होता है। तो इस तरह यहाँ पर मैंने आपको पूरा सारा चट्टान प्रकार के बारे में मैंने आपको बता दिया। और यदि आपको इसका P D F, P D F चाहिए तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे में आप उसका पीडीएफ का लिंक पा जाएंगे, ठीक है। वहाँ से आप इसको डायरेक्ट क्रोम में जाकर मेरा ड्राइव जो है ना उसमें आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, ठीक है, ताकि इस तरह का वीडियो आपको जियोलॉजी से हो, चाहे आपको फिजिक्स से हो, चाहे केमिस्ट्री से हो, चाहे मैथ से हो, चाहे इंग्लिश से हो, हर विषय का आपको यहाँ पर Class 12 के लिए प्रिपरेशन करने के लिए, Class 12 प्रिपरेशन करने के लिए आपको मैं वीडियो देने का प्रयास करूँगा, पीडीएफ देने का प्रयास करूँगा, नोट्स देने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बस इतना ही, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।